शायद आपको जानकारी हो, Pakistan और चीन में एक विशेष समानता है, वो ये है कि दोनों आतंकवादी पैदा करते हैं, लेकिन वो अलग अलग आतंकवादी हैं। Pakistan का जो आतंकवादी है वो पहाड़ियों में काम करता है, चीन का जो आतंकवादी है वो समुद्र में हमला करता है। भाई साहब, Chinese naval militia, Chinese fishing vessel जो हैं वो हिंद महासागर में, साउथ China सी में मछलियां पकड़ती रहती हैं। ऐसा ही एक जहाज जो है सेंट्रल इंडियन ओशन में डूब गया और ये जो लोकेशन थी वो भारतीय समुद्री तट से 900 नॉटिकल माइल्स की दूरी पर थी। भाई साहब, ये जहाज डूबा तो चीन ने भाई साहब दुनिया भर के देशों से मदद मांगी, सेशल्स से मांगी, मालदीव से मांगी, इंडोनेशिया से मांगी, लंका से भी मांगी, नहीं मांगी तो भारत से। मतलब जैसे बिना भारत के इनका काम चल जाएगा। और दोस्तों, ये जो चीन की थिंकिंग है, ये जो उनकी फितरत है, वो इस घटना से जुड़ी हुई नहीं है। चीन के लोग हमेशा अखबारों में लिखते रहते हैं कि इंडियन ओशन का मतलब ये कदापि नहीं है कि ये जो ओशन है, जो समुद्र है, वो India का है। India को इस गलतफहमी में नहीं रहना चाहिए। भैया, हमें गलतफहमी है कि नहीं है वो अलग बात है, लेकिन आज आपकी गलतफहमी दूर हो गई। इंडियन ओशन India का ही है भाई साहब, तभी तो आपको हमसे मदद मांगनी पड़ गई। और भारत जो है ह्यूमैनिटेरियन मानवता के आधार पर मदद करता आया है सदियों से, इस बार भी मदद की है। जो भारतीय नेवी का पी एट आई हवाई जहाज है, जो कि हमने जो है America से खरीदा है, उसको भाई साहब खराब मौसम के बावजूद कई बार उड़ाया गया ताकि जो है अड़तीस लोग जो कि डूबे हैं पानी में उनका पता लगाया जा सके। अभी भी प्रयास चल रहे हैं, लगातार भारत जो है मानवता के आधार पर सहयोग कर रहा है, वो भी किसका, चीन का, जो कि हमारा दुश्मन नंबर एक है। ये अंतर है भैया जी संस्कृति का, चीन की संस्कृति और हमारी संस्कृति में। जबकि चीन ने सबसे लास्ट में मदद मांगी भारत से, लेकिन जब बात हुई कि मदद एक्चुअली पहुंचाई किसने, तो वो भारत है। जो क्रू मेंबर डूबे हैं या जो बचेंगे उसका पूरा का पूरा लेखा जोखा, पूरी मदद भारतीय नेवी ही करेगी। यहाँ चीन की ताकत नहीं चलती भैया जी। मान लो कि इंडियन ओशन में आप India की छत्र छाया में हो, फायदे में रहोगे। ये जो आपने मदद अगर तुरंत मांग ली होती तो हो सकता है कई लोग बच जाते भाई साहब। तो ये जो भी घटनाक्रम हुआ है भाई साहब, इसका दोषी, देरी का दोषी सिर्फ और सिर्फ चीनी प्रशासन है, भारतीय जनता या भारतीय नेवी बिल्कुल भी नहीं है भाई साहब। हम तो मदद पहुंचाइए जैसे ही उन्होंने मांगी। इसी बीच भाई साहब ये आईएएस मैडम हैं टीना डाबी, बहुत इनका नाम चलता है। अब लोग इन पर भड़ास निकाल रहे हैं कि इन्होंने जो है हिंदुओं को निकालने के लिए भैया ऑर्डर जारी कर दिए। राजस्थान में जो जैसलमेर में हिंदू रहते हैं, Pakistan से आए हैं, उनको घर से बाहर निकाला है। तो हमारा सवाल ये है कि भैया जी आप इन मैडम पे गुस्सा काहे निकाल रहे हो ट्विटर पे? भैया जी ये मैडम कौन है भैया जी बताओ, आईएएस अधिकारी हैं, इनके ऊपर कांग्रेस सरकार है।
आप में से कोई भी हमें बता दो कि बिना गहलोत सरकार की परमिशन के क्या ये सब हो सकता था भाई साहब? बिना कांग्रेस की हरी झंडी के ये सब हो सकता था? तो यदि किसी को भड़ास निकालनी है तो वो गहलोत पे निकाले, वो भैया राहुल गांधी पे निकाले। ये हैं कल्प्रिट, ये हैं दोषी। ये मैडम तो भैया बाबू हैं, इनको तो जैसा आदेश मिलेगा ये उसको बता देंगी। इसलिए इनका विरोध करने से, इनके खिलाफ ट्विटर पर कैंपेन चलाना मतलब समय की बर्बादी है। अगर कुछ करना है तो भैया कांग्रेस को टारगेट कीजिए। जड़ समस्या की ये है। और दोस्तों ये हम लोगों की हमेशा से समस्या रही है कि हम लोगों में भैया स्ट्रेटेजिक थिंकिंग का अभाव है, गलत टारगेट पर हम जो है निशाना लगा देते हैं भाई साहब, तो क्या होगा, हमको लेने के देने पड़ जाएंगे।